आप आप सभी हम लोग आज का जो हमारा topic है that is design engineering design engineering में जो question आता है अपके exam में वो आता है modularity से related what is modularity तो design engineering में modularity ही पढ़ेंगे लेकिन पहले हम लोग design engineering पहते हैं कि design engineering है क्या अकले उससे पहले हम design process समझ लेता है the software design is also called software engineering software design ही software engineering होता है the discipline concerned with the construction of software that is efficient, reliable, robust and easy to maintain design always implies the medium of construction and new technology bring with them new domains for design design process means the development of software the software engineering or software engineering का मतलब यह है कि हमें rules regulations को disciplines को follow करते हुए अपने design process को आगे बढ़ाना है और design process में जितने भी technologies है उने भी हमें ध्यान में रखना है जो नई technology उनको भी ध्यान में रखना है किस technology tools से हम काम कर रहे हैं उनका हमको ध्यान में रखना है तो तब हम design अपनी process स्टार्ट करते हैं और किसी भी software का जो design है वह हमेशा देखो researcher क्या करते हैं वह हमेशा explore करते रहते हैं कि नया environment में क्या चल रहा है जैसे माल लिजए कि आज से हम 20 साल पहले या 10 साल पहले चले जाएं तो 10 साल पहले software की जो needs थी और जो software का structure था और आज के software structure को अगर हम compare करें तो काफी फर्क होता है तो इसका मतलब यह है कि जो software engineers है यह हमेशा नया explore करते रहते हैं कि आगे की technologies कैसी होंगी उन technologies के लिए designs कैसे possible हो सकते हैं किस तरह के हम design accumulate कर सकते हैं कैसे designs नए combination से नई devices से हमारे software नई devices को कैसे compatible होंगे ठीक है तो यह सारी चीज़े software design में होते हैं तो नई technology का विध्यान रखना है old technology का विध्यान रखना है कभी भी हम software का design अपने old technology based नहीं होगा otherwise जैसे ही हमारा software किसी भी नय या hardware company कोई भी hardware update करती है और जब उस पे वह software चलाएगा तो वह software में problem आएगी चलेगा ही नहीं या support नहीं करेगा तो problem आजाएगी तो design process एक ऐसा है कि जो कि vision आपको future vision रखनी पड़ेगी design process को करने के लिए software designing के लिए software development के लिए software engineering के लिए ठीक है modular design modular design इसकी हम लोग बात कर रहे थे modular design की modular का मतलब होता है किसी भी बड़े पार्ट को बड़े project को छोटे छोटे पार्ट में तोड़ देना जैसा कि figure दिखिया अब दिख रहा है figure में हमने large project एक लिया उस large project को हमने split करा या उसको divide कर दिया division of project तो बड़े project का division बना उन्हें हम modules कह सकते है module A, module B, module C क्या कहते हैं, products को भी manage करेंगा और products में कई सारी variety थे Cosmetics के product को management के लिए अलग उसमें modules होगा Clothes के अलग होगा Grocery का अलग होगा Confectionary का module अलग होगा Salary का अलग होगा Stock का अलग होगा Supply Management का अलग होगा जो order receive हो रहे है उनका अलग होगा जो income है उसका module अलग होगा तो धेर सारे modules बनेंगे अगर आप ये सोचिए कि इसकी पूरी coding एक साथ करने को कह दिया जाए तो क्या होगा? पजल हो जाएगा आपका mind पजल हो जाएगा जिस तरीके से आपसे कभी कोई काम बताया जाए एक बहुत बड़ा काम बताया जाए कि ऐसा है कि तुम पहले ये कर लो ये कर लो ये कर लो आप कहेंगे एक मिनट तोड़ा थोड़ा करके बताए एक एक बार में बताए और हम उसको क्या करेंगे? छोटे-छोटे parts में अपने work को बाट लेंगा इसी को हम modular कहते है तो जब हम अपने कोई भी दिन में करने वाले कामों को छोटे-चोटे पार्ट में बाढ़ते हैं तो उसी तरीके से software एक बड़ा project होता है उसको छोटे-चोटे पार्ट में हमें divide करना होता है जैसे हम module A, module B, C, D, E, F या कोई भी नाम दे दिजा अब module 1, 2, 3, 4 कह दिजए तो उसको हम module करें इससे क्या होता है कि अगर module A, B, C है अब module A में कोई problem आती है तो उसका effect B पे नहीं पढ़ना चाहिए B में कोई problem आती उसका effect C में नहीं पढ़ना चाहिए module A में अगर कोई error है तो आप वो easily find कर लेंगे क्योंकि module A में line of code कम होंगी module B में line of code कम होंगे module C में line of code कम होंगे माल लिजए कि हर module में 2200 line of code है तो टोटल 600 है अब इसी को अगर हम modular ना बनाते और large project में ही coding करते और कोई error होता तो 600 lines में error ढूढना पढ़ता हमको तो अब हमने module जब बना दिया नहीं कि part कर दिये तो अब हर part में module A में 200 lines है तो अब error हमें सिर्फ 200 lines में ही ढूढना पढ़ेगा हो सकता है B और C में कोई error ही ना हो तो B और C को हमको touchy नहीं करना है तो इसलिए error easy हो जाता है तो complexity reduce करता है modular design modularity अब exam में जो question पुछता है वो कहता है modularity के बारे में पुछता है तो अब आप ये चीज़ उसमें लिख सकते है बागी जो चीज़े हमने बताए है आप उससे भी अगर कुछ समझ के notes बना सकते है तो लिख लिजे आए that is लिख दिजे कि हर module की एक location fix कर दिया है कि ये module यहाँ बर use होगा जिस तरीख से आप कोई भी MS Office, Word, PowerPoint की window देखते है तो file, edit, view, insert इन सब की देखी location fix होती है close button, minimize button इनकी देखी location fix होती है तो एक location उनका address fix कर दिजे ठीक है और उनको साथ में क्या करिए कि जितना भी modules आप बनाए अलग-अलग-अलग-अलग सारे complete होना चाहिए और सारे module functional होना चाहिए module must perform a function at least a function many functions भी कर सकता है एक module 2, 3, 4, 5, n number of function को perform कर सकता है it is the only property that allows a program to be intellectual manageable क्योंकि intellectually अगर आपको program को manage करना है तो हमें modular programming करनी पड़ेगी single large programs are difficult to understand and read due to large number of reference variables, control pass, global variable, logic, looping statements and so on and many more तो अगर एक बड़ा program है तो बड़े program को read करना, उसको debug करना, उसकी logic को समझना it's quite difficult जैसे calculator का program बना है तो calculator में आप plus के लिए अलग एक function बनाएंगे minus के लिए आप एक अलग function बनाएंगे तो वो चोटे-चोटे-चोटे-चोटे modules होगा plus, minus, division, subtraction, multiplication इन सब चीजों के लिए अलग-अलग-अलग-अलग आपके चोटे-चोटे modules होगा अब इनको अगर हमें एक में करेंगे तो debugging is very difficult complexity high हो जाएगी properties of modular system यह कुछ points है, चोटे-चोटे से है each module is well defined हर module well defined होना चाहिए that means ambiguous नहीं होना चाहिए ambiguity नहीं होना चाहिए मतलब confusionness नहीं होना चाहिए और जो भी module है किसी एक single specific purpose के लिए बनाया जाए, जैसे माले जब print का module है तो उसमें सिर्फ print का ही work हो अब print वाले में font की formatting नहीं हो जब आप print करते हैं तो print वाला जो dialogue box आता है उसके अंदर देखे, print से ही related सारा चीज़ें होती है page setup होता है, page number ही होती है printer की quality होती है high quality, low quality print को reverse order print करना है forward printing करनी है तो सारा कुछ print से ही related होता है अब यह नहीं कि उसमें आप salary print करा रहे हैं तो salary print कराने में उसमें stock की information भी आ जा रही है और clothes की information भी आ जा रही है और cosmetic की information भी आ जा रही है यसलिए each module has a single specific purpose module can be separately compiled and stored in a library उनको अलग-अलग-अलग-अलग compile करना है और उनकी एक library बना दीज़े library का मतलब होता है collection आपके पास अगर similar type की modules है तो उनका collection बना दीगी यह हमारे similar type की module हो जैसा function perform कर रहे है like कि कोई भी आपने एक software बना रहे है alignment के button एक साथ मिल जाएंगे आपको ठीक है color से related एक साथ मिल जाएंगे तो इस तरीके से उनका group बना दे library उसको कहते है आप library word यूज कर सकते है group भी word यूज कर सकते है module can use other module that means एक module दूसरे module को भी यूज कर सकता है ठीक है जैसे आप print करते है तो प्रिंट करते है तो एक dialogue box आता है उस प्रिंट में dialogue box जाता है तो उसमें आपने देखा होगा advanced setting होती है advanced setting पे click करेंगे तो वो एक अधर dialogue box को open कर देगा तो एक module ने दूसरे module को call कर रहा है that means module can communicate to each other module should be easier to use than to build वो use करने में आसान होना चाहिए यह निकि user उसको use आसानी से करें जैसे laptop बना तो बहुत complexity से है लेकिन क्या उतनी use करना भी उतनी complexity use करना देखे कितना आसान होता है modules are simpler from outside than inside बाहर से modules simple होने चाहिए inside से चाहिए इतनी भी complexity हो कोई दिक करती है तो यह आपका properties है effective design method to develop a modular system जब आप modular designing कर रहे हो यानि कि software को module में part कर दिया divide कर दिया अब ध्यान रखिये क्या करना है modular decomposability that means the overall complexity of the program will get reduced if the design provide a systematic mechanism to decompose the problem into sub problems यानि कि decomposability वह बहुत proper होने चाहिए जैसे माल लेजे salary salary को हम किस चीज में divide कर सकते है salary को हम basic salary TA, DA, HR, A इस में divide कर सकते है जैसे student है student माल लेजे को एक modular student student को किस में divide कर सकते है science student, arts student, commerce student या माल लेजे कि BCA के student तो BCA course है तो BCA को हम किस में divide कर सकते है first year, second year, third year first year को first sem, second sem first sem में subject one, subject two, subject three, subject four समझे है relation होना चाहिए systematic decomposition होना decompose मतलब उता है toड़ोना, divide करना next year, modular composability if a design method involves using the existing design component while creating a new system it will lead to a solution that does not reinvent the wheel ये कह रहा है कि अगर आप कोई module बना रहा है और उसमें कोई existing module की logic या existing module जो आप पहले से बना चुके है उसकी अगर आप logic use कर रहे है तो आपको नया module फिर से बनाने की ज़रूरत नहीं है फिर से, जैसे माल लिजए किसी particular company के लिए आपने salary module बनाया अब एक client था उसने salary module तो हर client कोई दूसरा client है उसने भी का salary module आप उसी का copy paste कर लिए तोड़े बहुत changes होंगे modular understandability if a module can be understood as a separate stand alone unit without referring to other modules it will be easier to build and edit मतलब किसी भी module को separately हर एक module अपने आप में stand alone unit होनी चाहिए stand alone unit का मतलब है कि किसी एक module को समझने के लिए ऐसा ना हो कि आपको 10 module जब तक समझेंगे नहीं तब तक एक module आपको नहीं समझ में आएगा that means single module stand alone होना चाहिए और उससे आसानी से module जो coding होती हो build होती है और edit easily हो जाता है next point है modular continuity that means अगर आप किसी एक module में change कर रहे हैं तो उसका effect दूसरे module में नहीं होना चाहिए या एक में change करा तो बाकी सभी में अपने आप changes ना हो जाए यानि कि cascading नहीं होने चाहिए cascading का मतलब होता है जैसे कि एक में कोई effect आपने डाला तो दूसरे तीसरे चोहते पांच में अपने आप effect होता चला गया ऐसा नहीं हो चाहिए उसी में change हो modular production if an unusual events occur affecting a module and it does not affect other module the impact of error included side effect will be minimized that means कि क्या होना चाहिए कि ऐसा होना चाहिए कि एक module दूसरे module को affect नक्रें नुक्सान न पहुचाए नुक्सान का मतलब होता है जैसे कि एक module को आपने डिलीट कर रहा तो उसके दूसरे module पड़ेंगे यह है simple effective these are some effective design method to develop a modular system design quality यह points आप समझने के लिए समझ सकते हैं बाकी अगर आपको modality अगर पूछता है तो उसमें लिखने की ज़रुरत नहीं है यह आप अपने समझ के लिए interview अगर में आप इसका use कर सकते है इन points का जाओ job interview में software design principle present a set of guidelines that helps us to avoid having a bad design bad designing कैसे आप avoid कर सकते हैं आपका जो modules है जो आप प्रोग्राम बना रहे है वो bad designing से कैसे बच सकते हैं 3 important characteristics of a bad design 3 important characteristics इनको अगर आप ध्यान में रखेंगे अगर इनको आप avoid कर देते हैं तो आपका software good हो जागा जैसे rigidity rigidity का मतलब है जैसे किसी चीज़ पर rigid हो जाना और जाना बिलकुल it is hard to change because every change affect too many other parts of the system मतलब के अगर मकान में कोई changes कर रहे हैं माली जाए एक दिवार में खिलकी निकालना है मकान बना लिया एक खिलकी बनाने के लिए आप खिलकी बनाना भूल गयते हैं अब आप खिलकी बनाने के लिए दिवार को तोड़ रहे हैं जैसे ही आपने दिवार तोड़ी अगर इसका डर है के पूरा घर ही गिर जाएगा तब तो यह बेगार डिजाइन है घर का यानि कि जब हम चाहें खिलकी निकाल लें जब हम चाहें दर्वाजा निकाल लें जब हम चाहें दर्वाजे को बंद कर दें दूसरी तरफ दर्वाजा निकाल लें ऐसा होता है न पॉसिबल तो घर ऐसे ही बनते हैं कि ऐसी जगह से अगर हमें कोई changes करना है आपने किसी चीज में कोई चेंज करा अब उसका इफेक्ट एक ऐसी जगा पड़ गया जहां से सिस्टम ब्रेक कर गया अब आपको यह नहीं समझ में आ रहा है कि यह हमने चेंज तो उस मॉडिल में करा था फलाना मॉडिल काम करना क्यों बन कर दिया तो इस तरह से नहीं होना चाहिए यह नहीं होने चाहिए यहां पर इसका efek्ट हो जाएगा Immobility, immobility का मतलब होता है के software आपने, it is hard to reuse in another application जैसे माल लिजे कि आपने software बना है, operating system Windows 2007 पे काम कर रहा है उस पे आपने install कर दिया, अब अगर आपने 8 पे install कर रहा तो 8 पे हो ही नहीं रहा है Windows माल लिजे 2005 पे आपने कर रहा, 2005 पे install नहीं हो रहा है यानि कि आप अपना software किसी other platform पे ले ही नहीं जा सकते है Immobility का मतलब होता है, not moving, यानि आप आपका software move करने लाइक नहीं है तो यह तीन points है, इनका बहुत जरूरी है ध्यान रखना अगर यह तीनों points आपके software में नहीं है, software design में, तो आपका software अच्छा है, otherwise bad designing है Okay, that's all about the modularity, that's it, thank you and be safe этаудь is धनुण inequality, हैज तीन का 파स्स्चाइब झाल वे Sun पेझएlli के इन के सकते है झाल झाल